जन्म दिन है सल्मान खान का और इस खास मौके पर लेकर आए हैं सल्मान की डबंग आश्की नमबर 4 अश्वर यराये सल्मान के हर क्वाइश को हुकुमान सल्मान से शादी के सपने देखती सूनी के प्यार को लग गई नजर जबकि सल्मान उनसे नजरे चुराए एक और खूबसूरत हसीना की आखों में दूब गए जी मिस वर्ल अश्वर्या राय की दीवाने हो चुके सल्मान ने कैसे सोमी को छोड़ अश्वर्या की तरफ कदम बढ़ाने शुरू कर दिये इसी किस्वर्या की खुबसूरती के दीवाने हो चुके सल्मान ने अपने दोस्त और डिरेक्टर संजली रभनसाली को अश्वर्या को फिल्म में लेने के लिए रिक्वेस्ट किया और दोनों के बीच मुलाकातों का सिल्सिला शुरू हो गया लेकिन तब अश्वर्या को कहां पता था कि सल्मान कितना पैशनेटली उनके प्यार में दीवाने होते जा रहे हैं सूपरस्टा सल्मान खान के साथ काम करना जाहिर है अश्वर्या के लिए बड़ा मौका था जिसके लिए वो पूरी मेहनत कर रही थी लेकिन सल्मान मेहनत कर रहे थे अश्वर्या के करीब और करीब जाने के लिए एश पर प्यार जताने का, उनको रुझाने का, खुबसुरत गिफ देने का कोई मौका नहीं छोड़ते थे सल्मान भनसाली के सेट पर एश्वर्या की हर जरूरत का ख्याल रखना ही था सल्मान का मकसद जब तब वो बनसाली को कह देते, ख्याल रखो एश्वर्या के पीछे भागने से लेकर, उनको हर रोज चिठिया लिख लिखकर प्यार का इजहार करना और सेट पर मौझूद ना होने के वड़ लगातार फोन करना सल्मान की आदत बन गया था हम दिल दे चुके की शूटिंग भुज में चल रही थी और एक पटिकुलर स्केडियूल में सल्मान सेट पर मौझूद नहीं थे लेकिन तब भी वो एश्वर्या को हर रोज फोन कर घंटों बाते किया करते थे इतना ही नहीं चिठ्धिया लिखा करते थे सल्मान खान और तो और वो भंजाली के असिस्टेंस को मेसिजज दे दे कर एश्वर्या तक पहुचाने की कोचिश किया करते थे वक्त के साथ साथ सल्मान एश्वर्या का प्यार मजबूत होता गया लेकिन सल्मान के पिछली दो गर्फरेंज की तरह एश्वर्या के पिता भी सल्मान को पसंद नहीं करते थे बावजुदिस के एश्वर्या अपने माबाप का घर छोड़ अंधेरी के लोगन वाले इलाके में अक्येली रहने लगी पूरे तरह एश्वर्या सर्फ सल्मान की ही होकर रह गई लेकिन जब एश्वर्या को सल्मान की बेवफाई की खबर लगी तो उनका दिल दूर गया अश्वर्या से commitment की उमीद रखने वाले possessive सलमान खुद दूसरी लड़कियों के साथ involved होने से गुरेज नहीं करते थे नतीजा एश ने सलमान से किनारा करना शुरू कर दिया लेकिन सलमान एश्वर्या का पीछा नहीं छोड़ा वो एश्वर्या के हर सेट पर पहट जाते थे अभिशेंक के साथ कुछ न कहो की शूटिंग हो या फिर शारुक के साथ चलते चलते की सल्मान ने इश्वरिया के हर सेट पर पहुच कर ना सिर्फ उनकी बल्कि उनके कोस्टर शारुक की भी इंसल्ट के शारुक के इश्वरिया के घर पर किया हंगामा, उनके फिल्म सेट पर हुई बत तमीजी, बेटी के लिए सल्मान का ये रवया जाहिर है एश्वरिया के पापा को मन्जूर नहीं हुआ, और उन्होंने सल्मान के खिलाफ पुलिस में कम्प्लेन कर दी, नतीजा, एश्वरिया के प्यार में दीवाने हो चुके सल्मान ने एश्वरिया के पापा से भी बत तमीजी की, और सल्मान का ये सलूक, एश्वरिया सल्मान के रिष्टे की आखरी कड़ी बन गया, और एश्वरिया ने सल्मान से हमेशा के लिए रिष्टा तोड़ दिया एश्वर्या से जुदाई बरकाश नहीं कर पारे थे सलमान तूट चुके थे, रिष्टा तूटने का यकीन नहीं हो रा था हर दोस के कंधे पर सर रख आसू बहाने से लेकर शराब में डूट जाने तक सलमान पूरी तरह तूट गए और फिर हुआ उनकी जिन्दगी का सबसे बड़ा एक्सिडेंट कार अक्सिडेंट के हाथसे ने शायद सलमान खान को बदल दिया कोट कचहरी के चक्करों ने सलमान के जिंदगी और नजरिये को इतनाया मोर दे दिया जिसके चलते एग्रेटिव सलमान के बहेवर में भी नर्मी दिखाई दिने लगी अक्सिडेंट के हाथसे के बाद एक वेबसाइट को दिये इंटरव्यू में सलमान ने एश्वर्या और उनके पिता के बारे में बात की और बताया कि एश्वर्या के पेरंस को उनके पुराने रिष्टों से एतरास था इसलिए उनका रिष्टा तूट गया सल्मान के अफसोस ने एश्वरिया पिर कितना असर डाला इसका अंदाजा लगाना तो मुश्किल है लेकिन सल्मान के साथ काम नहीं करनी की कसम तो एश ने अब तक बरकरार रखी है और दोनों के रिष्टे में हलका फुलका दोस्ताना रंग ही दिखाई नहीं देता पाचीज या इवेंस में गलती से भी आमना सामना हो तो दोनों के बीच की तलकी साथ दिखाई देती है